Welcome to my channel Sharma classes PCM. Last lecture में मैंने आपको Sets Chapter-1 का Miscellaneous Exercise question number 5 से 8 तक बता दिया था। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब इस वीडियो में हम लोग इस Sets के Miscellaneous Exercise के क्वेश्चन नंबर 8 से आगे का सोल्यूशन देखेंगे और पढ़ेंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने है। ये क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने हिंदी और अंग्रेजी दोनों दे दिए हैं। यह कोर्स आपका NCERT बेस पर आधारित है। ये जैसा कि आप जानते हैं पहले से जितने भी मैथ्स के अभी तक क्वेश्चन अटेंड किए हैं टोटल NCERT बेस है। क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है, हिंदी और अंग्रेजी दोनों आपको दिखाई दे रहा होगा, इसको माइंड मत कीजिएगा, एक ही हमें बोलना पड़ेगा, थोड़ा समय की बचत करनी पड़ेगी। अंग्रेजी वाला कॉन्सेप्ट है जो हरे पेन से हम ये तीर एरो बना दिए हैं उसको अपने मन से पढ़ लीजिएगा, हम एक ही पढ़ पाएंगे, समय की थोड़ी बचत करनी पड़ेगी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। समुच्चयों के गुणधर्मों का प्रयोग करके सिद्ध कीजिए कि फर्स्ट पार्ट में A union A intersection B equal to A और सेकंड पार्ट में हमें सिद्ध करना है A intersection A union B equal to A. अब इसका दोनों पार्ट आपके सामने दिखाई दे रहा है। ये फर्स्ट पार्ट हम आपको सॉल्व करके बताने जा रहे हैं। इसमें हम ये बाई डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ का हम इस्तेमाल बखूबी करेंगे, आपके सामने होगा और ये आपको जान, जानकारी है भी ये पह-, क्योंकि आप पहले से वीडियो एक एक करके देखते चले आए हैं तो इसमें आपको कोई प्रॉब्लम आनी नहीं चाहिए। चलिए देखते हैं इसका फर्स्ट पार्ट एलएचएस के रूप में क्या है। A union A intersection B equal to, ये इसका डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ क्या है, A union B sorry A union A intersection A union B, जो कि सामने दिखाई दे रहा है। जैसा कि आप जानते हैं ए और ए का यूनियन ए ही होता है, ठीक ना। अब आगे इंटरसेक्शन दिखाई दे रहा है, ए यूनियन बी लिख दिया। अब इसमें एक बात आपको समझ में आनी चाहिए कि ए यूनियन बी एक बड़ा सेट है और ए उसका छोटा सेट है। इंटरसेक्शन में हमेशा कॉमन यानी कि छोटा सेट लेना होता है, तो छोटा सेट ए होने के कारण इक्वल टू ए आंसर आ गया, जो कि हमें सिद्ध करना था। यहाँ पर एक छोटी सी जानकारी जो अलग से लिखे हैं वो चीज़ जो कि हम इस्तेमाल किए हैं उसको हम बता दें। A union A equal to A इस्तेमाल किया है डायरेक्ट हमने जै-, जैसा कि दिखाई दे रहा है, और यहाँ पर A subset of A union B होने के कारण जो इसमें छोटा सेट ए है वो A intersection A union B में ए के रूप में हमने प्रदर्शित कर दिया। इस प्रकार से सिद्ध हो गया। अब आप देखिए इसका सेकंड पार्ट क्या कह रहा है। सेकंड पार्ट है A intersection A union B equal to by distributive law क्या है, A intersection A union A intersection B, ठीक। ए इंटरसेक्शन ए हो चाहे ए यूनियन ए हो, दोनों में ए ही होता है। इस बात को पहले से आप जानते हैं। यूनियन दिखाई दे रहा है, ए इंटरसेक्शन बी आपके सामने है। अब आगे ज-, जरा देख लीजिए, इसमें यूनियन का मतलब क्या होता है, बड़ा सेट। ए इंटरसेक्शन बी ये छोटा सेट हो गया और उसका बड़ा सेट ए है। यूनियन में हमें इन दोनों का बड़ा सेट लेना होता है और बड़ा सेट ए है इसीलिए हमने ए लिख दिया। अब इसके विषय में भी जरा देख लीजिए, अलग से हमने क्या लिख दिया है, A intersection A equal to A होता ही है और A intersection B subset of A के कारण A union A intersection B equal to हमने ए लिख दिया। इस प्रकार से हमने फर्स्ट और सेकंड दोनों पार्ट सॉल्व कर दिए हैं। चलिए इसका उदाहरण के रूप में भी हम सोल्यूशन को सॉल्व कर देते हैं तो कितनी अच्छी बात होगी, क्योंकि कभी-कभी दो उदाहरण, तीन उदाहरण या दो तरीके, तीन तरीके से सॉल्व समझने, क्वेश्चन को समझने से ये एग्जाम के समय कोई समस्या नहीं आती है, क्योंकि एक प्रोसेस अगर भूल जाते हो तो दूसरा अप्लाई कर दीजिए, आपको नंबर कुछ ना कुछ तो मिल के ही रहेगा ना। इसके लिए हम एक उदाहरण से इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं। इसमें यहाँ पर एक बात सामने आ रही है कि ए इंटरसेक्शन बी आ रहा है, ठीक है ना, तो ए इंटरसेक्शन बी आने के कारण ए और बी में एक कॉमन एलिमेंट हम टू ले ले रहे हैं, जिसमें मान लिया A equal to one two और B equal to two three. इसमें ए और बी का सर्किल के रूप में बना लिए हैं, ये ए का सर्किल है, ये बी का सर्किल है। ए यूनियन ए का एलिमेंट वन टू है और बी का एलिमेंट टू थ्री है, और इसमें ए यूनियन बी क्या होगा, यहाँ से ये दोनों के दोनों वन टू थ्री होगा। ए इंटरसेक्शन बी ये वाला कॉमन वाला एलिमेंट होगा। इस प्रकार से अब फर्स्ट पार्ट हम सॉल्व करते हैं, A union A intersection B, A intersection B की वैल्यू टू हम रख देते हैं, ए का भी वैल्यू रख दिया, यूनियन में दोनों मिला करके चलना होता है, तो वन कमा टू का सेट यूनियन टू, इसका मतलब क्या होगा, इन दोनों का अधिक से अधिक एलिमेंट वन टू होगा, वन टू किसका है, ए। तो इस प्रकार से ये फर्स्ट पार्ट सॉल्व हो गया। अब इसका सेकंड पार्ट देखिए, सेकंड पार्ट क्या कह रहा है, A intersection A union B. तो ए यूनियन बी की वैल्यू हमने यहाँ पर देख लीजिए वन टू रख दिया, क्योंकि देख लीजिए A union B equal to यहाँ पर क्या है वन टू और ये थ्री है, वन टू और ये चलिए कमा थ्री है, ठीक है ना। तो अब जरा देखिए वन टू और वन टू थ्री में दोनों में कॉमन क्या होगा, वन और टू होगा, ठीक है ना। तो वन टू किसका पार्ट है, ए का है, ठीक है ना, ए का है। तो ए होने के कारण हमने सेकंड पार्ट को भी सॉल्व कर लिया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है दिखलाइए कि A intersection B equal to A, A intersection C तथा यह का तात्पर्य बी इक्वल टू सी आवश्यक रूप से नहीं होता है, यानी कि हमें एट लास्ट प्रूव करना है A not equal to C. इसमें ए इंटरसेक्शन बी और ए इंटरसेक्शन सी के लिए ऐसा हम सेट लेंगे जिसमें ए और बी में कॉमन हो और दूसरा ए और सी में कॉमन हो। इसके लिए हम मान लेते हैं A equal to one two और B equal to two three. देखिए ए इंटरसेक्शन बी में हमने टू को कॉमन कर लिया और सी हमने ले लिया। ए और सी के लिए ए और सी में कॉमन कोई एलिमेंट होना चाहिए, तो कोई हम एलिमेंट कॉमन हमने टू ले लिया, ठीक है ना। तो दूसरा सी सेट क्या ले लिया, टू और फोर। इस प्रकार से ए बी का सेट देख लीजिए, वन ए बी ए में वन टू है, बी में टू थ्री है, ठीक है ना। और ए और बी का जो कॉमन सेट है वो टू है। ए और सी फिर से दोबारा ले लिए हैं, जिसमें कि ए क्या है वन टू और सी क्या है टू फोर, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है। और ए और सी का इंटरसेक्शन कितना है वो भी टू है। तो A intersection B equal to भी टू हुआ, ए इंटरसेक्शन सी भी टू हुआ। हम इस प्रकार से देखते हैं कि according to given question A intersection B equal to A intersection C तो हो गया, यहाँ पर दिखाई दे रहा है, परंतु यहाँ पर ए सेट और B set, sorry B set और सी सेट आपस में इक्वल नहीं है। यहाँ पर यही क्वेश्चन कह रहा था, जैसा कि सॉल्व हो भी गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है। मान लीजिए कि ए और बी कोई सेट है, यदि किसी समुच्चय कैपिटल एक्स के लिए A intersection B equal to B intersection X, A intersection X equal to B intersection X equal to five तथा A union X equal to B union X, तो हमें प्रूव करना है ए इक्वल टू बी। इसके लिए हम क्या लेंगे, इस ये A union X equal to B union X को ले लेते हैं और इसमें हम आगे जो क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो इस दोनों को फाई के रूप में जो मौजूद होगा उस तरह से हम उपयोग करेंगे। और चूंकि हमें ए और बी हमें इक्वल टू के रूप में फाइंड करना है तो इसमें ये लेते हुए पहले हम ए का इंटरसेक्शन करेंगे ये वाला, और फिर से इसके बाद सेकंड स्टेप में हम बी का भी इंटरसेक्शन करेंगे और अंततः हम पाते हैं कि जो भी सॉल्यूशन मिलेगा उसमें A equal to B equal to दिया गया सेट हमें मिल जाएगा। तो इसके लिए वी हैव गिवन, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है A union X equal to B union X, जैसा कि आपको फिर से दोबारा दिखाई दे रहा है कि ए इक्वल टू बी से करना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ए का इंटरसेक्शन कर देंगे। जैसे यहाँ पर ए रख दीजिए तो यहाँ पर भी ए रख दिए, जैसा कि दिखाई दे रहा है। यहाँ पर ए रख देंगे तो यहाँ पर भी हम ए रख दिए, ठीक है ना। तो बाई डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ का इस्तेमाल करके इसको आगे की ओर बढ़ाएंगे और इसमें क्या किया जा रहा है, इसमें देखिए ए दोनों में कॉमन है, ये चीज़ तो दिखाई दे रहा है। दूसरी बात, ए लिख जरूर दिए, लेकिन इसमें एक और बात थिंकिंग करने योग्य है। इंटरसेक्शन में क्या होता है, दोनों का कॉमन होता है। ए यूनियन एक्स बड़ा सेट है और ए उसका छोटा सेट है, ठीक है ना, यानी कि ए यूनियन एक्स में ए एलिमेंट मौजूद है। तो इस प्रकार से A intersection A union X equal to A हो जाएगा।
इक्वल टू आगे बाई डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ हम कैसे इसको आगे की ओर बढ़ाते हैं वो भी जरा चेक करके देखते हैं। A intersection B union A intersection X जैसा कि दिखाई दे रहा है। यहाँ पर यह आपको पहले से गिवन है A intersection X equal to phi, तो हम उसी को अप्लाई करने जा रहे हैं A intersection X equal to phi, ठीक है ना। तो अब जरा बताइए कि ए इंटरसेक्शन बी और फाई मीन्स नल सेट, कोई सेट कोई एलिमेंट ना मौजूद हो वो वाला सेट, इन दोनों का यूनियन क्या होगा, ए इंटरसेक्शन बी होगा। तो ए यहाँ पर सामने ए दिखाई दे रहा है और यहाँ पर ए इंटरसेक्शन बी दिखाई दे रहा है, तो A equal to A intersection B कब होगा, जबकि इंटरसेक्शन के केस में आपको पहले से पता होगा कि A is subset of B होगा, तभी जाकर के यहाँ पर A intersection B equal to A होगा। पुनः दिया है, दोबारा उसी रिजल्ट को हम अटेंड कर लेते हैं। यहाँ पर A intersection X equal to B intersection X जैसा कि दिखाई दे रहा है। ऊपर में हमने किया था, ऊपर में हमने किया था ए का इंटरसेक्शन, क्योंकि A equal to B find करना है, तो अब हम बी का इंटरसेक्शन करने जा रहे हैं इसी के अंतर्गत, और हम यहाँ पर भी ए लिखेंगे, बी लिखेंगे और इस जगह पे भी बी लिखेंगे और डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को अप्लाई कर देंगे, जैसा कि आप, आपके सामने ये सोल्यूशन दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, B intersection A union X equal to B intersection B union X. इसमें आपको क्या दिखाई दे रहा है कि बी दोनों में कॉमन है, तो वही कॉमन आ गया। एक बात और आपको समझ में आनी चाहिए कि इंटरसेक्शन में क्या होता है, इस सेट का और इस सेट का छोटा सेट होना चाहिए। यूनियन होने के कारण यह बड़ा सेट है, उसका छोटा सेट बी है, तो इंटरसेक्शन में हमें चूंकि छोटा सेट लेना है तो बी हमने रख दिया। और इसमें डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ को किस तरह से अप्लाई किए हैं जरा उसको भी देख लीजिए। A intersection sorry B intersection A union B intersection X लिख दिया यहाँ पर। बी इंटरसेक्शन एक्स गिवन है फाई, ठीक, तो B intersection X equal to हमने फाई रख दिया जैसा कि दिखाई दे रहा है। तो अब जरा आप देखिए कि हमें क्या मिला, B intersection A union phi equal to B. तो बी इंटरसेक्शन ए को सिस्टमेटिक ढंग से हमने लिख लिया A intersection B union phi equal to B. अब जरा ब-, बताइए कि इसमें कोई भी एलिमेंट ना हो और इसमें ए इंटरसेक्शन बी हो, तो इन दोनों में ये बड़ा सेट कौन सा है, तो ए इंटरसेक्शन बी यूनियन में हमें बड़ा सेट लेना होता है, तो ए इंटरसेक्शन बी इन दोनों के जगह पर हमने ले लिया, इक्वल टू बी आया। तो एक बात और आपको जाननी चाहिए कि A intersection B equal to B कब होगा, यह तब होगा जबकि B is subset of A. इस प्रकार से रिजल्ट नंबर एक क्या दिखाई दे दिया दे रहा है आपको, ए सबसेट ऑफ बी, और इक्वेशन नंबर टू में आपको दिखाई दे रहा है बी सबसेट ऑफ ए। तो अकॉर्डिंग टू प्रॉपर्टी ये by equation one and two we get क्या, A subset of B equal to B is subset of A imply that A equal to B, हमें यही सिद्ध करना था। चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कह रहा है, ऐसे समुच्चय ए बी और सी ज्ञात कीजिए ताकि A intersection B, B intersection C तथा ए इंटरसेक्शन सी अरिक्त समुच्चय हो, मीन्स नॉन एम्प्टी सेट हो, और A intersection B intersection C equal to five हो। इसका अंग्रेजी वर्जन आपके सामने दिखाई दे रहा है, समय की थोड़ा अभाव की वजह से आप देख सकते हैं, क्वेश्चन आपके सामने तो दिखाई दे ही रहा है। इसको आप आगे हम बोलते हैं, इसका जवाब क्या है। मान लिया इसमें एक छोटी सी बात आपको समझ में आना चाहिए कि ए इंटरसेक्शन बी में ए और बी के साथ कुछ कॉमन होना चाहिए, बी इंटरसेक्शन सी में कोई ऐसा सेट लेना है जो बी और सी में भी कॉमन हो, ए इंटरसेक्शन सी में ऐसा सेट लेना चाहिए जो ए और सी में भी कॉमन हो। तो ए और बी में कॉमन टू हम ले ले रहे हैं, बी और सी में हम कॉमन थ्री ले ले रहे हैं और ए और सी में हम कॉमन वन ले ले रहे हैं। तो एक ही ये साथ ए बी और टी सी तीनों सर्किल ले लेते हैं और लेने के बाद हम क्या देखते हैं कि ए यूनियन बी में टू कॉमन आ गया और इस प्रकार से ए के अंतर्गत वन टू दिखाई दे रहा है, वन टू। बी में जरा चेक कर लीजिए, बी इंटरसेक्शन सी में, बी इंटरसेक्शन में सी में तीन कॉमन है, यहाँ पर देख लीजिए तीन कॉमन है, तीन कॉमन कर लीजिए, और बी इंटरसेक्शन सी में यहाँ पर तो तीन कॉमन हो गया, तो बी का एलिमेंट क्या है टू थ्री और सी का एलिमेंट वन थ्री ये दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से हमें मिला A intersection B equal to, देख लीजिए ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन में ये पार्ट होता है, तो A intersection B equal to क्या मिल गया टू, बी इंटरसेक्शन सी में ये वाला पोर्शन मिला ये थ्री। तो इस प्रकार से मिला कि हमें ये A intersection B not equal to ये ए इंटरसेक्शन सी। और दूसरी बात एक और आगे देखते हैं, ए इंटरसेक्शन सी जरा चेक करके देखते हैं, ए और सी में कॉमन क्या है ये वन, तो इस प्रकार से A intersection C equal to भी हो गया वन। ये तीनों अरिक्त समुच्चय हैं, परंतु यहाँ पर गिवन है A intersection B intersection equal to five. क्यों फाइव दिखाई दे रहा है यहाँ पर? ये इस बीच में जो होता है ए बी और सी का तीनों का इंटरसेक्शन इस जगह पर मौजूद होता है, जो कि कोई एलिमेंट नहीं है, वो रेड से हम कलर कर दिए हैं, वो वहाँ पर इस रेड से कलर किए हुए जगह पर इस ए बी और सी के अंतर्गत कोई एलिमेंट ऐसा नहीं है जो ए बी और सी तीनों में मौजूद हो। इस प्रकार से A intersection B intersection C equal to five इस प्रकार से सिद्ध हो गया। अब आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है, आपके सामने है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। किसी विद्यालय के 600 विद्यार्थियों के सर्वेक्षण से ज्ञात हुआ है कि 150 विद्यार्थी चाय यानी कि टी, 225 विद्यार्थी कॉफ़ी मीन्स सी तथा 100 विद्यार्थी ये चाय यानी कि टी और कॉफ़ी मतलब सी दोनों पीते हैं। तो जब दोनों की बात आए तो इसको इंटरसेक्शन के रूप में हम देखते हैं। हमें यहाँ सिद्ध करना है कि कितने विद्यार्थी न तो चाय पीते हैं और न, न ही कॉफ़ी पीते हैं। इसका ये।
ये हरे पेन से ये वर्जन लिखा हुआ है। समय की बचत के कारण आपके सामने हम क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, ये पढ़ सकते हैं, उसी का वर्जन सामने दिखाई दे रहा है। इसका सलूशन हम आगे की ओर बढ़ाते हैं। क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, यहाँ पर कह रहा है कि ये 600 विद्यार्थी ये, ये यूनिवर्सल सेट के रूप में आ गया। देखिए यहाँ पर यूनिवर्सल सेट के रूप में, और 150 विद्यार्थी उसमें से चाय पीते हैं, तो T number of T equal to कितना दिखाई दे रहा है, 150। केवल ये, हाँ, ये केवल के शब्द नहीं बल्कि 225 विद्यार्थी कॉफ़ी पीते हैं, तो नंबर ऑफ सी वैल्यू हमने लिख दिया ये 225। आगे कह रहा है 100 विद्यार्थी चाय और कॉफ़ी दोनों पीते हैं, मीन्स ये टी और सी कॉफ़ी के बीच का इंटरसेक्शन दे दिया 100, ठीक है ना। और यूनिवर्सल सेट मीन्स सार्वत्रिक समुच्चय दे रखा है यहाँ पर 600, यानी कि 600 का मतलब क्या हुआ कि चाय और कॉफ़ी के साथ ये कुछ और भी ये ड्रिंक करने वाले भी इसके ये, ये आयताकार शेप में अंतर्गत इसके मौजूद है, जो कि वो चीज़ नहीं दिया हुआ है। तो लेकिन टोटल कैंडिडेट दिया हुआ है 600। अब आगे इस वैल्यू को इसमें हम पुट करते हैं, तो सबसे पहले देखिए A intersection C equal to hundred, तो ए इंटरसेक्शन सी वैल्यू यहाँ पर 100 लिख देते हैं, ठीक है ना, क्योंकि ए और सी यानी कि टी, ये टी मतलब चाय और कॉफ़ी पीने वालों की संख्या हो गई 100। अब जरा चेक करके देखिए कि ये टोटल टी पीने वालों की संख्या कितनी है, 150, 150 में 100 मौजूद है, इसका मतलब कि इसमें 50 होगा, 50 होगा। अब इस आगे जरा चेक करके देखते हैं कि कॉफ़ी पीने वालों की संख्या ये 225 है, तो इस प्रकार से हमें क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पर 100 ये ऑलरेडी मौजूद है, तो 125 इसमें मौजूद हो जाएगा। अब आगे हमें ये चीज़ सिद्ध करना है कि न तो चाय और न तो कॉफ़ी पीने वालों की कुल संख्या हमें ज्ञात करनी है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये जरा अलग से जरा जानकारी का होनी चाहिए कि ये सेट क्या होता है, जरा बताइए, जरा कलर हम कर दे रहे हैं इसको, जरा ध्यान से देखिएगा कि ये सेट क्या होता है, जरा इसके विषय में आप बताएंगे। ये सेट क्या होता है, ये सेट ऐसा सेट है जिसमें या तो टी पीते हैं या कॉफ़ी पीते हैं या तो दोनों पीते हैं, ठीक है ना। लेकिन जो ये चीज़ हम ये घेर दिए हैं उसको इसमें शामिल नहीं करना है। तो बाहर बाहर जो सेट हमें दिखाई दे रहा है ये वाले बाहर बाहर, उनको हमें अटेंड करना है। अटेंड करने के लिए हमने क्या लिख दिया, no of student who neither take tea nor coffee. इसके लिए हमने क्या कर लिया, कि न तो ये चाय पीने वाले और न तो कॉफ़ी पीने वालों की संख्या अगर हम देखना चाहते हैं तो इसके लिए हम ये यूनिवर्सल सेट में ये टी यूनियन सी को हम घटा देंगे, माइनस कर देंगे सब। और इसकी अच्छी बात हम आपको बता दें कि टी यूनियन सी का हमने फार्मूला रख दिया, तो number of T union C equal to क्या होता है, number of T plus number of C minus number of T intersection C. बस हमने कुछ नहीं किया, number of universal set 600 रख दिया, क्योंकि ये इन ये जो ये ए और बी सॉरी ये टी और सी के अतिरिक्त बाहर बाहर जो सेट होगा उसको हमें प्राप्त करना है, यानी कि 600 में से ये टी यूनियन सी को माइनस करेंगे तो ना तो टी पीने वालों और ना तो कॉफ़ी पीने वालों की ये कुल स्टूडेंट्स की संख्या हमें ज्ञात हो जाएगी। इसके लिए हम 600 में से इन वैल्यूज को जो इसमें गिवन है 1, 2 और 3, तीनों को रख देते हैं और रखने के बाद सॉल्व करके देखते हैं तो मेरा आंसर आता है 325। हल करके देख सकते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 14 क्या कह रहा है। विद्यार्थियों के एक समूह में 100 विद्यार्थी हिंदी, 50 विद्यार्थी अंग्रेजी और 25 विद्यार्थी दोनों भाषाओं को जानते हैं। विद्यार्थी में से प्रत्येक या तो हिंदी या तो अंग्रेजी जानता है। समूह में कुल कितने विद्यार्थी हैं हमें इसको याद करना है। ये यहाँ पर इस कंडीशन को अटेंड करने का मतलब हुआ कि हमने इसमें यूनिवर्सल सेट का इस्तेमाल नहीं करना है। सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है, यूनिवर्सल सेट क्यों इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि इसके लिए ये कंडीशन आपको दिया हुआ है। तो इसमें सबसे पहली बात देखिए कि हिंदी ये जानने वाले टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं, ये 100, 50 विद्यार्थी अंग्रेजी जानते हैं और दोनों मीन्स इंटरसेक्शन के लिए 25 विद्यार्थी हैं जो हिंदी और अंग्रेजी दोनों जानते हैं। और हमें ये चीज़ प्राप्त करना है कि कुल ये स्टूडेंट्स की संख्या कितनी है जो हिंदी भी जानते हैं या अंग्रेजी भी जानते हैं या दोनों जानते हैं। इनकी संख्या ज्ञात करने के लिए हमने क्या किया, फार्मूला अप्लाई कर दिया। Number of H union E equal to E, H यहाँ पर हिंदी है और ई यहाँ पर अंग्रेजी है, तो इसके लिए number of H plus number of E minus number of H intersection E रख दिया। इसको हमने क्यों अटेंड किया, क्योंकि एच की कुल संख्या हमें दी गई है 100 और इसमें इंग्लिश पर जानने वालों की कुल संख्या दी गई है ये 50 और ये वाले की संख्या दी गई है 25, ठीक है ना। तो 25 में से ये अगर ये 100 में से 25 कम कर दें तो 75 केवल हिंदी जानने वालों की संख्या हो गई। और दूसरी बात यहाँ पर एक और बात जान लीजिए कि यहाँ पर टोटल अंग्रेजी जानने वालों की संख्या कितनी है 50 और दोनों जानने वालों की संख्या यहाँ पर ये 25 है, तो 50 में से 25 कम कर दें, माइनस कर दें तो हो जाएगा यहाँ पर 25।
ये क्या है, 75 केवल हिंदी जानने वाले, इंग्लिश जानने वाले केवल 25 और दोनों जानने वाले हो गए यहाँ पर 25। हालांकि इसकी आवश्यकता नहीं है, लेकिन आपको वेन डायग्राम जाना चाहिए, आपको समझ में आना चाहिए। फार्मूला एक है number of H union E equal to number of H plus number of E minus number of H intersection E. कुछ नहीं किया, ये तीनों वैल्यू दिया हुआ है, उसको रख करके सॉल्यूशन सॉल्व कर लेते हैं, तो मेरा आंसर आता है 125। बहुत सिंपल क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, कह रहा है 60 लोगों के सर्वेक्षण में, सर्वेक्षण का मतलब सर्वे किया गया है, पाया गया कि 25 लोग समाचार पत्र एच पढ़ते हैं, तो ये चीज़ नंबर ऑफ एच हमने लिख दिया 25। 26 लोग समाचार पत्र टी पढ़ते हैं, तो समाचार पत्र टी पढ़ने वालों की संख्या 26 हमने लिख दिया। 26 लोग समाचार पत्र आई पढ़ते हैं, इंडिकेशन है एक तरह से, आई की संख्या हमने 26 लिख दिया। आगे क्या, क्या, क्या कह रहा है, एच और आई पढ़ने वालों की कुल संख्या है 9, ठीक है ना। एच और आई, देखिए एच और आई के पढ़ने वालों की संख्या हो गई ये 9। अब आगे कह रहा है ये 11 कैसे कैंडिडेट हैं जो एच और टी पढ़ने वालों की संख्या है, तो यहाँ पर एच और टी पढ़ने वालों की संख्या कितनी है 11। आगे कह रहा है कि यहाँ पर 8 ये कौन से कैंडिडेट हैं जो टी और आई न्यूज़पेपर पढ़ने वाले हैं, तो देखिए टी और आई पढ़ने वालों की संख्या कितनी हो गई 8, हमने लिख दिया। अब लास्ट में कह रहा है कि तीनों न्यूज़पेपर पढ़ने वालों की संख्या कितनी है, यहाँ पर 3, क्योंकि यहाँ पर कह रहा है कि 3 लोग तीनों समाचार पत्र पढ़ते हैं, तो तीनों समाचार पत्र पढ़ने वालों की कुल, कुल संख्या H intersection T intersection I equal to हमें मिल गया 3, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट में हमें ज्ञात करना है कि कम से कम एक, ठीक है ना, समाचार पत्र पढ़ने वालों की संख्या ज्ञात करनी है, और सेकंड पार्ट में हमें प्रूव करना है ठीक ठीक केवल एक समाचार पत्र पढ़ने वालों की संख्या ज्ञात करनी है। इसका अंग्रेजी वर्जन ये हरे पेन से लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, ग्रीन कलर के रूप में, यहाँ पर एरो के रूप में दिखाई दे रहा है, ये आपका इंग्लिश वर्जन है, ठीक है ना। ठीक, तो इंग्लिश वर्जन आपके सामने है, थोड़ी देर के लिए इसके सामने रखते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब उसको आगे सॉल्यूशन के रूप में बढ़ाते हैं। यहाँ पर देखते हैं कि number of H equal to 25, ये एच की 25 संख्या हमने यहाँ पर लिख दिया। Number of T, T newspaper पढ़ने वालों की संख्या 26 है, तो टी लिख लिया 26।
और न्यूज़पेपर आई पढ़ने वालों की संख्या 26 है, तो यहाँ पर लिख दिया 26। एच इंटरसेक्शन आई की संख्या 9 है, एच इंटरसेक्शन टी की संख्या 11 है और टी इंटरसेक्शन आई की संख्या 8 है। लेकिन एक मतलब की बात यहाँ पर यह दिखाई दे रहा है कि H intersection T intersection I equal to three, तो एच टी और आई तीनों में कॉमन ये वाला पोर्शन जरा चेक कर लीजिएगा, ये वाला ये वाला ये वाला पोर्शन थ्री, वो ये वाला पोर्शन है, ठीक। अब जरा नीचे से ऊपर की ओर एक एक करके बढ़ते हैं। हमने ये इस स्टेप को तो वेन डायग्राम में दिखा दिए, अब जरा इसको भी चेक कर लीजिए। नीचे से हम ऊपर की ओर बढ़ेंगे वेन डायग्राम में, तो T intersection I equal to eight, T ये है, आई ये है, T intersection I equal to eight, eight में से तीन कम कर दीजिए तो ये हो जाएगा फाइव, ठीक है ना। अब इसके बाद में अब हम इलेवन वाले पर पहुंचते हैं, H intersection T equal to eleven, तो H intersection T equal to eleven जिसमें तीन ऑलरेडी मौजूद है, तो ये इलेवन माइनस थ्री कितना हो जाएगा, ये एट, आठ तीन ग्यारह होता है, टोटल इलेवन दिखाई दे रहा है। अब और ऊपर बढ़ते हैं, H intersection I equal to nine, तो एच और आई में दोनों का इंटरसेक्शन कितना दिखाई दे रहा है, नाइन, जिसमें थ्री ऑलरेडी मौजूद है, तो स्वाभाविक होगा ये सिक्स होना चाहिए, ठीक है ना। तो अब टोटल आई की संख्या ट्वेंटी सिक्स हो गया, टोटल टी की संख्या ट्वेंटी सिक्स हो गया, टोटल एच की संख्या ट्वेंटी फाइव हो गया। अब एक और बात यहाँ पर दिखाई देना चाहिए आपको, क्या दिखाई देना चाहिए कि टोटल एच की संख्या कितनी है आपको ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में से केवल ये वाले की संख्या कितनी हो जाएगी, ये वाला जरा बताइए। ट्वेंटी फाइव में से एच के सर्किल सर्किल को जरा कम कर दीजिए कि ये कितना मिला, छः तीन नौ और नौ और आठ सत्रह, और सत्रह और पच्चीस का डिफरेंस कितना होगा, ये सत्रह और पच्चीस का जो डिफरेंस होगा ये सत्रह तीन बीस और पाँच पच्चीस यानी कि पाँच तीन आठ हो जाएगा। अब यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आठ तीन ग्यारह और ग्यारह और पाँच ग्यारह इलेवन और फाइव कितना हो गया सिक्सटीन, और सिक्सटीन में से ट्वेंटी सिक्स कम कर लीजिए तो ये वाला पोर्शन मिल जाएगा आपको टेन, यहाँ पर एट हो गया, यहाँ पर टेन हो गया। अब जरा यहाँ पर टोटल कैंडिडेट कितने हैं ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स में से पहले से कितने मौजूद हैं छः तीन नौ और नौ और पाँच चौदह हो गए, चौदह में से छब्बीस को जरा कम कर लेते हैं तो ये हो जाएगा आपका संख्या ट्वेल्व। जरा जोड़ के देखिए, बारह छः अठारह, अठारह उन्नीस बीस इक्कीस और इक्कीस और पाँच छब्बीस। अब ये तो अब इसमें आप देखेंगे कि इस एच की काउंटिंग नंबर ट्वेंटी फाइव होगी, टी की टोटल क्वांटिटी या ये काउंटिंग जोड़ने पर होगा ट्वेंटी सिक्स और आई को जोड़ने पर मिलेगा ट्वेंटी सिक्स, यानी कि यहाँ तक रिजल्ट आपको सही मिल गया। अब हमें ज्ञात करना है फर्स्ट पार्ट में कम से कम एक समाचार पत्र पढ़ने वालों की संख्या, यानी कि एच पढ़े या टी पढ़े या आई पढ़े या इनमें से कोई भी दो पढ़े या तीनों पढ़े। इस तरह से ये एटलीस्ट वाले केस में हम ये H union T union I का फार्मूला का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। तो इसके लिए फार्मूला क्या होता है, H inter union T union I equal to number of H plus number of T plus number of I minus number of H intersection I minus number of H intersection T minus number of T intersection I plus number of H intersection T intersection I equal to. बस हम आपको बताना चाहते हैं कि इस रिजल्ट से ये, ये सभी वैल्यूज को इसमें हम पुटअप करेंगे। तो नंबर ऑफ एच की वैल्यू आपके सामने है 25, ठीक, नंबर ऑफ टी की वैल्यू है 26, नंबर ऑफ आई की वैल्यू है 26, एच और आई पढ़ने वालों की संख्या है 9, एच और टी न्यूज पढ़ने पेपर पढ़ने वालों की संख्या है 11 और टी तथा आई न्यूज पर पेपर पढ़ने वालों की संख्या हो गया 8 और तीनों पढ़ने वालों की संख्या हो गई यहाँ पर 3। इन वैल्यूज को पुट कर दिए तो या और ये जोड़ दिया और माइनस कर दिया, सॉल्यूशन हमें आंसर के रूप में मिल गया 52। यह एक आपका आंसर हो गया फर्स्ट पार्ट का। सेकंड पार्ट कह रहा है ठीक ठीक केवल एक समाचार पत्र पढ़ने वालों की संख्या हमें ज्ञात करनी है, केवल एक, यानी कि केवल हिंदी पढ़ने वालों की संख्या ये 8 है, केवल टी पढ़ने वालों की संख्या 10 है और केवल आई पढ़ने वालों की संख्या 12 है। तो हम क्या करेंगे, इन्हीं ये केवल इनकी संख्या को अटेंड करने के लिए हम क्या करेंगे, ये इस प्रकार से जरा सेकंड पार्ट को देखते हैं। ये ठीक ठीक केवल एक समाचार पत्र पढ़ने वालों की संख्या में से यह क्या किया हमने, टोटल 52, ये एच की टोटल संख्या हो गई। यहाँ पर जरा ये देखिए, ये 20 यानी कि ये 52 ये ऊपर से हम अटेंड कर लिए ये वाला वैल्यू और उसमें से माइनस कर देते हैं ये 8, ये, ये वाला, इसके बाद में ये 3 ये वाला वैल्यू को, फिर 6 ये वाले वैल्यू को और 5 इस वैल्यू को, ठीक है ना। जो इसमें कॉमन है उनको माइनस कर देते हैं तो आपका सोल्यूशन मिल गया 30, ठीक है ना। ठीक ठीक केवल एक समाचार पत्र पढ़ने वालों की संख्या आपको मिल गया। एक और बात डायरेक्ट स्टेप में हम क्यों ना बता दें, बहुत अच्छी बात होगी। 8 प्लस 12 20 होता है और प्लस 10 होता है 30। इस प्रकार से भी हम आपका आंसर फाइंड आउट कर सकते हैं कि नंबर ऑफ ये एक्स कोई ये इस प्रकार से केवल एक ये समाचार पत्र पढ़ने वालों की संख्या अगर हो तो ये केवल एच पढ़ने वालों की संख्या कितनी हो गई 8 प्लस केवल टी पेपर पढ़ने वालों की संख्या कितनी हो गई 10 प्लस केवल ये आई पढ़ने वालों की संख्या कितनी हो गई 12। इस प्रकार से यह आपकी का आंसर हो गया ये 30। आपका ये सेकंड प्रोसेस है और ये आपका फर्स्ट प्रोसेस है। तो इस प्रकार से ये हम दोनों को दो दो तरीके से समझा दिए हैं, वो आपका तरीका बहुत ही अच्छा लग रहा होगा, ठीक है ना। इसका वेन डायग्राम से ये फर्स्ट पार्ट को किस तरह से सॉल्व किए हैं जरा उसको जरा चेक करके देखिए।
कि H union T union I equal to, पहले हमने क्या किया, एक एक पढ़ने वालों की संख्या जरा आठ प्लस दस प्लस बारह, एक एक पढ़ने वालों की संख्या। इसके बाद में हमने दे दिया दो दो पढ़ने वालों की संख्या, आठ प्लस छः प्लस पाँच, आठ प्लस छः प्लस पाँच, और लास्ट में रख दिया हमने तीनों ये पेपर पढ़ने वालों की संख्या। तो एक पेपर पढ़ने वाले इतने हो गए, दो पेपर पढ़ने वाले इतने हो गए और तीनों पेपर पढ़ने वाले ये हो गए। इन तीनों को जोड़ देते हैं तभी यही आंसर आता है। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है। एक सर्वेक्षण में पाया गया कि 21 लोग उत्पाद ए, तो यहाँ पर उत्पाद ए की संख्या कितनी हो गई 21, 26 लोग उत्पाद बी, तो उत्पाद बी के लिए 26 लिख दिए हैं। इसके बाद में कह रहा है 29 लोग उत्पाद सी को पसंद करते हैं, तो सी पसंद करने वालों की संख्या कितनी हो गई 29। आगे कह रहा है यदि 14 लोग उत्पाद ए और बी को पसंद करते हैं, तो ए और बी को पसंद करने वाले कितनी संख्या हो गई, यहाँ पर ए और यहाँ पर ये चेक कर लीजिए, ये 14 लोग ए और बी को, तो ए और बी को 14 हो गया। इसके बाद में क्या कह रहा है, ये 14 के बाद में 12 लोग सी और ए को पसंद करते हैं, तो 12 लोग सी और ए को पसंद करते हैं। इसके बाद 14 के विषय में क्या कह रहा है, 14 कैंडिडेट बी और सी को पसंद करते हैं, तो बी और सी को पसंद करने वालों की संख्या हो गई 14, और तीनों पसंद करने वालों की संख्या कितनी हो गई आपके 8। तो ये 8 आपके सामने, ये आपके सामने ये 8 दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। अब इससे हम क्या करेंगे, ये एक रिजल्ट मिल जाने के बाद number of only C find out करना है। फाइंड आउट करने के लिए हम सबसे पहले वेन डायग्राम को ये एडजस्ट करते हैं। नीचे से ऊपर की ओर चलेंगे तो हमें रिजल्ट को सही से पकड़ने में सहूलियत होगी। तो A intersection B intersection C equal to कितना मिल गया 8। तो ये ए बी और सी का तीनों का कॉमन कहाँ पर है, इस बीच में है, बीच में हो गया यहाँ पर 8, ठीक, ये वैल्यू मिल गया। बी इंटरसेक्शन सी की वैल्यू 8, तो बी और सी का इंटरसेक्शन दोनों में यहाँ से ये दोनों वैल्यू मिला करके है 14, ठीक है ना। 14 में से 8 कम कर दीजिए तो ये वैल्यू हो जाएगा 6। और ऊपर चलते हैं, ये 12 के विषय में सी और ए कैंडिडेट का कॉमन कितना है 12, सी और ए का ये वाला कॉमन पोर्शन कितना है 12, तो 12 में से यहाँ पर सी और ए 8 ऑलरेडी मौजूद है, तो ये 12 यहाँ पर 4 हो जाएगा, ठीक है ना। और सबसे ऊपर हम क्या देखते हैं, ए और बी का जो कॉमन है वो 14 है, तो ए और बी का ये वाला पोर्शन कॉमन होता है वो 14 है, 14 में से 8 कम कर दें तो कितना होगा Fourteen minus eight equal to six, ठीक है ना। तो अब जरा एक और बात हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि C की टोटल संख्या कितनी है, 29, यानी कि ये, ये पूरा सर्किल है 29। तो 29 में से हम ये 8 4 12 6 18 को हम घटा लें तो केवल हमें ये C पढ़ने वालों की संख्या मिल जाएगी। इस प्रकार से by Venn diagram only C candidate की कुल संख्या कितनी हो गई, ये वाला ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन में से हमने क्या कर लिया, सॉरी 29 में से हमने क्या कर लिया, बड़ा क्वेश्चन है, 29 में से हमने क्या कर लिया, ये पहले एक बात को देख लीजिए, आठ चार आठ और छः को हम लिख दिए, घटा दिए, तो अंत में आंसर मिल गया ये 11, यह आपका आंसर है। एक बात और, इस वीडियो को please like share and subscribe जरूर कीजिएगा। यहाँ पर मैंने Sets का संपूर्ण हल बता दिया है। आप उन सभी वीडियो को मैथ्स इलेवेंथ की प्लेलिस्ट में जाकर सभी वीडियो को देख सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ये प्रीवियस वीडियोज के लिंक दे दिए गए हैं, आप वहां पर भी क्लिक करके वीडियोज को देख सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.